Hello everyone, welcome to my YouTube channel Mamta maths tutorial. और आज नाइन्थ क्लास में Lecture 37 है ये। हमने चैप्टर 13 स्टार्ट कर रखा है, सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। आज करेंगे हम Exercise 13.5 के 6 से लेकर 9 सम तक। इससे पहले वाले सम पिछले लेक्चर में है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए क्या है। स्टेटमेंट बहुत बड़ी है, मैंने स्टेटमेंट को शॉर्ट छोटे शब्दों में लिखा है। क्या है स्टेटमेंट समझिए। अ विलेज एक गांव है, पॉपुलेशन जिसकी जनसंख्या कितनी है, 4000 लोग उसमें रहते हैं। Requires 150 litre water per head per day. हर एक आदमी को हर एक दिन 150 लीटर पानी चाहिए। टैंक है, एक टंकी है गांव में ही, और उसकी मेजरमेंट लंबाई चौड़ाई ऊंचाई दे दी है आपको, 20 मीटर गुना 15 मीटर गुना में 6 मीटर। आपने क्या बताना है, हाउ मेनी डेज, यानी कि कितने दिन के लिए पानी पर्याप्त होगा। हमें टंकी का पानी देखना है और क्या दे रखा है कि एक गांव में हर एक आदमी को एक दिन कितना चाहिए। टोटल 4000 लोग हैं और उस टंकी से पूरे गांव के लिए कितने दिन पानी चलेगा, हमने ये बताना है। ठीक है, तो हमारी दो चीजें आ रही हैं, एक तो टोटल टंकी में पानी कितना है और पर हेड पूरे गांव को कितना चाहिए, तभी तो हम निकाल पाएंगे। देखिए जरा कैसे सॉल्यूशन देखिए। पहले हम निकाल लेते हैं वॉल्यूम ऑफ टैंक, क्योंकि इजी रहेगा, ये तीनों ही चीजें दे रखी हैं। टंकी का आयतन, टंकी का आयतन हमारे पास लंबाई चौड़ाई ऊंचाई है, और आयतन के लिए हम क्या करते हैं, तीनों की ही गुना कर देते हैं। तो इनकी मल्टीप्लाई कर दी, 15 दूनी 30 और 30 की 6 से 180, 15 दूनी 30, 30 की 6 से 180 और एक और है 1800 मीटर की पावर 3, ये आ गया। यानी कि हमारे पास टोटल पानी इतना आ गया है। ठीक है, अब देखते हैं क्या है requirement of per head per day कितनी है, 150 लीटर, यानी कि एक व्यक्ति को एक दिन के लिए पानी चाहिए, एक व्यक्ति को एक दिन के लिए आवश्यक पानी, या फिर पानी की जरूरत आप लिख सकते हैं कुछ भी। कितना आ गया हमारे पास, 150 लीटर। बट हमें तो पूरे गांव का देखना है ना। रिक्वायरमेंट ऑफ 400 पे 4000 है, 4000 लोग हैं पर डे। ज्यादा है, ज्यादा के लिए हम क्या करते हैं, गुना करते हैं, 4000 मल्टीप्लाई कर दीजिए, 15 चौके 60 और एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, यानी कि टोटल गांव को एक दिन में इतना पानी चाहिए। ठीक है, अब हम निकाल सकते हैं नंबर पर, ध्यान से देखें तो ये तो हमारे पास मीटर क्यूब में आ गया और ये हमारे पास लीटर में आ गया। कुछ गड़बड़ होगी ना, क्योंकि हमारे पास क्या होती है, यूनिट हमेशा सेम होनी चाहिए। या तो आप इसको लीटर में कन्वर्ट करो 1000 से मल्टीप्लाई करके, या लीटर को मीटर क्यूब में चेंज करो डिवाइड करके। हम इसे चेंज कर लेते हैं, थ्री फोर फाइव अपॉन में वन थाउजेंड, और अब यूनिट के आगे आपके पास मीटर की पावर थ्री। सॉल्व करें, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, आ गया 600 मीटर क्यूब। ठीक है, अब आती है हमें नंबर संख्या निकालनी है, number of days, number of days दिनों की संख्या, दिनों की संख्या। संख्या निकालने वाले क्वेश्चन हमने पहले भी किए हैं। संख्या कैसे निकालते हैं, जो हमारे पास टोटल होता है, टोटल तो हमारे पास ये है, जिसकी संख्या निकालनी है उसका एक दिन का बताना है। हमें दिन निकालने हैं और एक दिन के लिए पानी हमें कितने चाहिए पूरे गांव को, 600 मीटर क्यूब। ठीक है, मीटर क्यूब से मीटर क्यूब, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, छह तीन अठारह, यानी कि थ्री डेज, तीन दिन वो पानी चलेगा टंकी का। ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन था। दोबारा देखिए, हमें एक टंकी दी हुई थी जिसकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई दी हुई है। पहले हमें देखना है कि पानी कितना है। पानी मतलब वॉल्यूम, आयतन निकालेंगे। आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई, और सिंप्लीफाई करके हमने देख लिया गुना करके कि कितना टोटल पानी है। अब क्वेश्चन में क्या दे रखा था कि एक इंसान को एक दिन में डेढ़ सौ लीटर पानी चाहिए, पर हमने तो पूरे गांव को देखना है ना, पूरे गांव में कितने लोग हैं, चार हजार लोग हैं, तो पूरे गांव को एक दिन में इतना पानी चाहिए। सिर्फ यूनिट को ठीक किया हमने। अब निकालने हैं नंबर ऑफ डेज, तो हमने टोटल को किससे डिवाइड कर दिया कि पूरे गांव को एक दिन में कितना पानी चाहिए उससे डिवाइड कर दिया, तो पूरा पानी कितने दिन चलेगा, तीन दिन चलेगा। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर सिक्स। और अब देखो seventh question, question number seven देखिए क्या कहा गया। अगेन मैंने कंप्लीट स्टेटमेंट को शॉर्ट फॉर्म में लिखा, समझने में आपको भी इजी हो जाएगा। ठीक है, एक गोदाम, एक गोदाम दे रखा है जिसकी लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई आपको दे दी है, डायमेंशन दे रखा है। फिर वुडन क्रेट्स, एक लकड़ी की क्रेट्स है। क्रेट बच्चे आपने देखा होगा बनानाज रखते हैं तो एक वुडन की लकड़ी की है इसमें, वरना प्लास्टिक की भी आती है जिसमें लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई समान रखा जा सकता है, तो वो आपको डायमेंशन दे दिए। ठीक है, क्वेश्चन में क्या पूछ रखा है कि इस गोदाम में ऐसी ऐसी कितनी क्रेट्स आ सकती हैं, मैक्सिमम नंबर, अधिकतम कितनी क्रेट आ सकती हैं। देखो बच्चे दो क्वेश्चन दो तरह से कर सकते हैं, या तो आप पहले इसका वॉल्यूम निकालिए, तीनों की मल्टीप्लाई करो, ऐसे ही तीनों की मल्टीप्लाई करो। फिर हमें पता है संख्या निकालने के लिए हम डिवाइड करते हैं, या फिर अगर आपको कैलकुलेशन बड़ी नहीं करनी तो आप बिना मल्टीप्लाई करे डिवाइड कर दो। कैसे, देखिए जरा, सॉल्यूशन जो आपको मिलेगा पीडीएफ में उसमें मल्टीप्लाई करके सॉल्व किया हुआ है, ये आप बिना मल्टीप्लाई करके देख लो। ठीक है, सॉल्यूशन देखिए, हमने क्या निकालना है, maximum number of crates, maximum number of crates, crates की अधिकतम संख्या, क्रेट की अधिकतम संख्या। देखिए बच्चे कैसे करेंगे इसको, संख्या निकाली है किसकी, क्रेट की। पहले हम क्या लिखते हैं, टोटल। टोटल तो हमारे पास गोडाउन है 40 मीटर इंटू 25 मीटर इंटू में 10 मीटर अपॉन में किसकी संख्या निकालनी है, क्रेट्स की, तो क्रेट के एक वॉल्यूम से डिवाइड कर दो। क्रेट का एक वॉल्यूम क्या बनेगा, 1.5 मीटर, 1.25 मीटर और 0.5 मीटर। अब बच्चे सिर्फ कैलकुलेशन पार्ट बाकी है। कैसे, पॉइंट था, पॉइंट हटाया, ऊपर गया 10, पॉइंट हटाया, दो के बाद था, ऊपर गया 100, और पॉइंट था एक के बाद ये गया 10। मीटर से मीटर, मीटर से मीटर, मीटर से मीटर, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, नीचे पंद्रह और बचा, ठीक है, पाँच दूनी दस और पाँच दिए पंद्रह, बस इससे आगे नहीं कट रहा है। तो हम ऊपर ऊपर वाले के मल्टीप्लाई कर देते हैं, चालीस, दो और दो और फिर दो और फिर दो सौ से, दो दूनी चार, चार दूनी आठ और आठ चौके बत्तीस और एक दो तीन जीरो, ये गुना आएगी, दो दूनी चार, चार दूनी आठ और आठ चौके बत्तीस, और नीचे क्या है, थ्री है। डिवाइड कर दें इसको, वन पे थ्री वन ज़ा थ्री, बचा टू, जीरो भाग दी गया, बीस, तीन छः अठारह, बच गए दो, बीस, तीन छः अठारह, बच गए दो, बीस, तीन छः अठारह, और पॉइंट में ऐसे सिक्स सिक्स आता ही रहेगा, हम सिक्स सेवन कर देते हैं इसको, ठीक है। इतने क्रेट्स हैं, बट बेटा क्रेट्स को तो हम टुकड़ों में तो नहीं बांट सकते, हमने तो कंप्लीट लेना पड़ेगा, तो कंप्लीट कंप्लीट उठा लीजिए, one zero six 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 total इतने क्रेट्स इतने आ सकते हैं, कितने इस गोडाउन में, ठीक है। देखो जरा क्वेश्चन क्या था, सिंपल सा क्वेश्चन था, हमें एक गोडाउन दे रखा था, जैसे अभी पिछले वाले क्वेश्चन में हमें एक टंकी दे रखी थी, उसकी भी लेंथ ब्रेड्थ हाइट थी, हमने उसको मल्टीप्लाई कर दिया, यहाँ मल्टीप्लाई नहीं किया, सीधा लिखा ताकि कैलकुलेशन इजी हो जाए।
गोदाम दे रखा था जिसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई है और एक क्रेट दे रखी थी जिसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई है। आपने बताना था कि उस गोडाउन में वैसी वैसी कितनी क्रेट्स आ सकती हैं। बच्चे जब भी हमें संख्या निकालनी होती है तो टोटल को डिवाइड करते हैं। टोटल को डिवाइड करते हैं किसके, जिसकी संख्या निकालनी होती है उसके एक वॉल्यूम से, वॉल्यूम से या सरफेस एरिया से, अकॉर्डिंग से क्वेश्चन उसके एक यूनिट से, ठीक है। तो हमने यहाँ पे क्या था, हमारे पास वॉल्यूम दे रखा था, ठीक है, हमें संख्या निकालनी थी तो हमने उसके एक वाले वॉल्यूम से, एक क्रेट के वॉल्यूम से उसको डिवाइड कर दिया, पॉइंट हटा दिया, जो टर्म्स कट रही थी उसे काट दिया। पॉइंटों में आंसर था बट हमें तो क्रेट्स ऐसा नहीं है, टुकड़ों में क्रेट्स तो कंप्लीट ही जाएंगी, तो कंप्लीट ले लिया, पॉइंट वाले डिजिट्स को छोड़ दिया, इतनी क्रेट्स आपके इस गोडाउन में आ सकती हैं, ठीक है। और अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स क्या कहता है, अगेन शॉर्ट फॉर्म में ही स्टेटमेंट है। एक क्यूब है जिसकी साइड 12 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर भुजा का एक घन है, उसे काट दिया गया। कैसे? उसे 8 क्यूब में काटा और वो 8 घन कैसे थे, इक्वल वॉल्यूम बराबर बराबर आयतन के थे, ठीक है। अब आपने ये बताना है कि नए जो 8 क्यूब में काटा ना, जो क्यूब है, घन है, उस नए वाले घन की भुजा क्या है, और फिर सरफेस एरिया पृष्ठ क्षेत्रफल का अनुपात निकालना है, किस किस का, नए वाले का और पुराने वाले का, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप चलते हैं, इसमें एक क्वेश्चन में दो क्वेश्चन है, ठीक है। एक तो जो नया घन बनाया 12 सेंटीमीटर वाला जो क्यूब था उसको तोड़ के जो 8 बराबर बराबर क्यूब बनाए तो उस क्यूब की भुजा क्या आएगी, एक तो हमें ये निकालना है, पहले इतना ही निकालते हैं, ठीक है। सॉल्यूशन देखिए, साइड कितनी दे रखी है भुजा, 12 सेंटीमीटर। हमने इक्वल वॉल्यूम की बात कर रहे हैं, आयतन निकालते हैं, पूरा पूरा देख लेते हैं, तो, तोड़ेंगे तो बाद में। वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, भुजा की पावर 3, साइड की घात 3 होती है, पावर 3, 12 सेंटीमीटर गुना में 12 सेंटीमीटर गुना में 12 सेंटीमीटर, ये आ गया आपके पास 1728 सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आएगा, ठीक है। अब देखिए जरा हमने क्या करना है, अब ये जो है ना आपके पास वॉल्यूम आया है, ये आया है किसका, ये आठ, आठ में डिवाइड करना है, ठीक है। तो क्या करेंगे, volume of one new cube, नए घन का आयतन, आयतन कर ले पहले, नए घन का आयतन, इस आयतन को 8 में डिवाइड करना था तो इसको 8 से डिवाइड कर दो, आठ दूनी सोलह, दो सौ सोलह सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। पूरे हमने जो 12 सेंटीमीटर का जो हमारा क्यूब था उसको 8 हिस्सों में डिवाइड कर दिया तो हमें मिला 216 सेंटीमीटर क्यूब एक का, ठीक है। ये हमें क्या मिला है, आयतन। हमें आयतन नहीं चाहिए, हमें भुजा चाहिए है नए वाले की। तो हम क्या करते हैं, इसकी भुजा निकाल लें।
भुजा की घात तीन, ये किसके बराबर आएगी? 216 सेंटीमीटर की घात तीन। अब 216 को क्या लिख सकते हैं? 6 सेंटीमीटर की घात तीन, तीन से तीन कट गया और हमारे पास भुजा यानी कि साइड क्या आ गई है? 6 सेंटीमीटर। नए वाले की ये जो फर्स्ट पार्ट था ना, ये यहाँ तक कंप्लीट हो गया है। यहाँ तक दोबारा देखिए बच्चे हमने किया क्या है। हमारे पास एक क्यूब दे रखी थी जिसकी साइड 12 सेंटीमीटर है, एक घन जिसकी भुजा 12 सेंटीमीटर, हमने आयतन देख लिया, ठीक है। अब इसने क्या कहा कि इस पूरे ही क्यूब को 8 में डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो हमने क्या किया, 8 हिस्से बने ना, तो बराबर वाले हैं। देखो इसमें क्या इक्वल वॉल्यूम, सबका बराबर बराबर है, बराबर बराबर 8 हिस्से हैं, तो हमने पूरे को 8 से डिवाइड कर दिया, यानी कि एक का ये आ गया, एक घन का वॉल्यूम ये आ गया, ठीक है। वॉल्यूम आ गया। वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है? भुजा के घात तीन, और यहाँ से कैलकुलेट करके हमने जो टुकड़े काटे थे उनमें से एक की भुजा निकाल ली, वो तो बराबर बराबर हिस्से थे, तो भुजा हमारी कितनी आ गई? 6 सेंटीमीटर, ठीक है। अब दोनों का ही सरफेस एरिया निकालना है, ठीक है। क्षेत्रफल का रेशियो निकालते हैं, यही निकालते हैं। घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है? 6 गुना साइड का स्क्वायर। हमने अनुपात निकालना है, 6 गुना साइड का स्क्वायर, रेशियो निकालना है, ठीक है। किसका? जब भुजा आपकी पुरानी थी 12 सेंटीमीटर की भुजा थी, और कब? अब जब भुजा क्या है आपकी 6 सेंटीमीटर की, ठीक है। तो 6 गुना साइड ले 12 गुना में 12, दूसरी साइड क्या ले? साइड 6 गुना में 6। एक बार भुजा हमने साइड 6 ली और एक बार भुजा हमने साइड 12 ली। 6 से 6 कट गया, 6 दूनी 12 और 6 दूनी 12, 2 दूनी 4, रेशियो यहाँ पे क्या बचा है? 1, ठीक है। तो हमारा अनुपात क्या आ गया? चार अनुपात एक आ गया, ठीक है। फर्स्ट पार्ट तो इजी था। हमारे पास क्या थी? एक क्यूब था 12 सेंटीमीटर की भुजा का, हमने वॉल्यूम निकाला, अब उसे 8 हिस्सों में बांटा तो एक हिस्से का वॉल्यूम आ गया, बट हमें वॉल्यूम नहीं चाहिए थी, हमें भुजा चाहिए थी, और भुजा हमारी क्या आ गई? 6 सेंटीमीटर आ गई। अब एक तो पुराना वाला घन है जिसकी भुजा 12 सेंटीमीटर है, एक नया वाला घन है जिसकी भुजा छह सेंटीमीटर, दोनों के ही सरफेस एरिया पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात निकालना था। हमारे पास फॉर्मूला होता है क्या पृष्ठीय क्षेत्रफल का? 6 इंटू साइड का स्क्वायर। साइड रखी एक बार 12 और एक बार रखी 6, जो टर्म कट रही थी काट दी और ये हमारा अनुपात आ गया। और अब देखिए आज के लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन। तो लास्ट क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट क्या कह रहा है, अ रिवर एक नदी है, तीन मी-, थ्री मीटर डीप, 3 मीटर वो गहरी है। गहरी का मतलब जब हम ऊपर से देख रहे हैं, नीचे से देखेंगे वो तो हमारे पास हाइट का काम करेगी। एंड 40 मीटर वाइड और 40 मीटर क्या है, चौड़ी है, ब्रेड्थ दे रखी है।
Is flowing at the rate of two kilometre per hour. एक घंटे में उसमें पानी कितना बह रहा है? दो किलोमीटर के रेट से, दर से बह रहा है, ठीक है। How much water will fall into the sea in a minute? एक मिनट में समुद्र में कितना पानी गिरेगा? यानी कि कहने का क्या मतलब है कि एक मिनट में उस नदी में कितना पानी आएगा, ठीक है। हमने वॉल्यूम ही निकालना है, वॉल्यूम निकालेंगे। लेंथ, लेंथ बच्चे ध्यान रखिए कि पानी क्या कर रहा है, इस दर से बह रहा है, यानी कि वही किसका काम करेगा, आपका लेंथ लंबाई का काम करेगा। पानी क्या बह रहा है, two kilometre per hour. Length into breadth, चौड़ाई कितनी है, 40 मीटर, और हाइट कितनी है, 3 मीटर। टोटल इतना पानी एक घंटे में निकलेगा। ये भी एक किलोमीटर में, ये मीटर में है, इसको भी मीटर में बना दे। 2000 मीटर गुना में 40 मीटर गुना में 3 मीटर पर आवर एक घंटे में मल्टीप्लाई कर दे। चार तीन बारह और बारह दूनी चौबीस, एक दो तीन और चार zero metre cube per hour. But question में एक चीज और दे दी, क्वेश्चन यहाँ तक हो चुका है, बट क्वेश्चन में क्या दे दिया, एक मिनट दे दिया, ठीक है। स्पेशली क्या दिया कि एक मिनट में, तो एक मिनट में निकाल दें इसको। एक घंटे में कितनी मिनट होती है, 60 मिनट होती है। अब ये क्या आ गया आपके पास, पर मिनट का आ गया। जीरो से जीरो, छह चौक चौबीस, एक सेकेंड, एक दो तीन, एक कैलकुलेशन मिस्टेक बहुत ध्यान से रखिएगा, एक जीरो एक्स्ट्रा लग गई है, ठीक है। चार हजार, फोर थाउजेंड मीटर क्यूब, इतना जाएगा आपके पास एक मिनट में, ठीक है। देखो जरा दोबारा से क्वेश्चन में हमें क्या कहा गया था, एक नदी है, इतने मीटर गहरी है, ठीक है, और इतने मीटर चौड़ी है, और उसमें इस दर से पानी बह रहा है। जो पानी बह रहा है बच्चे, वही आपका लेंथ का काम करेगा, ठीक है। ये किलोमीटर में था, बाकी डायमेंशंस आपकी मीटर में है। सारे यूनिट सेम करने के लिए इसे भी हमने मीटर में चेंज कर दिया। एक किलोमीटर में 1000 मीटर होते हैं, ये भी मीटर में, ये भी मीटर में, ये भी मीटर में, बट पर आवर ये एक घंटे का आपको दे रखा है। मल्टीप्लाई करी, चार ते बारह, बारह दूनी चौबीस, तीन और एक चार जीरो। बच्चे कैलकुलेशन ध्यान रखना था, यहाँ पे हम एक जीरो भूल गए थे, ठीक है। पर आवर ये आपको दे दिया कि ए-, एक घंटे का 60 मिनट का दे दिया, बट हमें तो क्या निकालना था, एक मिनट का निकालना था, तो इसको 60 से डिवाइड कर दिया, ठीक है। ये आपका आंसर आ गया। होप कि आपको आज के लेक्चर के चारों क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए होंगे। डिस्क्रिप्शन में इनके सॉल्यूशन लेना ना भूलें और आगे सिलेबस करने के लिए चैनल से जुड़े रहिए। इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.